हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Vedic ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series second चल रही है और इस सीरीज़ में आपको नंबर सिस्टम का सॉल्यूशन देखने को मिलेगा और ये नंबर सिस्टम का पार्ट 21 है और इसको इस वीडियो में आपको क्वेश्चन नंबर 61 से लेकर 70 तक के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, लेवल टू शुरू हो चुका है और ये जो सवाल होंगे वो सिर्फ लेवल टू के ही सवाल होंगे। मतलब क्या है, स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चन जो वो क्या है बढ़ गया, लेवल टू के क्वेश्चंस हो गए। ठीक है, तो जो भी भाई बंधु हैं वो अगर ssc cgl का प्रिपरेशन करें या फिर सीएचएसएल का या फिर cpo एग्जामिनेशन का, तो उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। ठीक है, ibps bank po clerk हो गया या sbi bank po clerk हो गया, इसमें अब इससे क्वेश्चंस नहीं आते, लेकिन इसमें जो नंबर सिस्टम जो होता है वो बेसिक चीज़ें होती है। तो बेसिक चीज़ें होती है तो उसके अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो ये ibps bank po clerk और sbi bank po clerk के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ये वीडियो जो है इंपॉर्टेंट है। ठीक है, cat mat XAT examination में पूछे जाते हैं नंबर सिस्टम के सवाल, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हो गया जहाँ पे नंबर सिस्टम का सिलेबस में अगर होगा तो उसमें भी इस तरह के सवाल पूछे जाएंगे। ठीक है, तो सवाल जो है आपको दोनों लैंग्वेजेस में है, हिंदी इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी है। तो हिंदी वालों को कोई दिक्कत नहीं होगी, हिंदी में भी यहाँ पे आपको सवाल के सवाल देखने को मिलेगा। ठीक है, और इस वीडियो का जो पीडीएफ फॉर्मेट है ना वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। ठीक है, साथ ही साथ अगर आप मेरे साथ अगर मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाते हो या फिर मेरा जो व्हाट्सएप का जो ग्रुप है अगर वहाँ पे भी मेरे साथ अगर जुड़ जाते हो तो वहाँ पे भी आपको इस वीडियो का पीडीएफ फॉर्मेट मिल जाएगा। साथ ही साथ कोई भी मैं वीडियो डालूंगा ना तो इन दोनों जगह पे उसका भी लिंक आपको मिल जाया करेगा। ठीक है, तो अगर आपने अब तक मेरा बाकी का जो पार्ट है नंबर सिस्टम का 20 पार्ट तो मैंने डाल रखा है, ये 21वां पार्ट है, अगर वो नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ पे देख सकते हो, नहीं तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी बाकी के सारे ही पार्ट आपको नीचे देखने को मिल जाएंगे, उसका लिंक नीचे मिल जाएगा, आप वहाँ से भी डायरेक्ट पिक करके देख सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ यार इसको लाइक भी जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो। ठीक है, आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस मिल जाया करेंगे, आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा अगर आप सब्सक्राइब कर दोगे तो। ठीक है, हाँ तो दोस्तों पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। पहला सवाल क्या है, define a number k such that it is a sum of squares of the first m natural numbers, that is k is equal to 1 square plus 2 square plus so on and m square, where m is smaller than 55. How many values of m exist such that k is divisible by 4? ठीक है, देखिए यहाँ पे हम आपको अ, सवाल समझा दे रहे हैं। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक नंबर है k, जो कि कुछ नेचुरल नंबर्स है, फर्स्ट एम नेचुरल नंबर्स है, उनके स्क्वायर का क्या है, सम है, जो कि आप देख सकते हैं के इज इक्वल टू क्या लिख रखा गया है, one square plus two square and so on, कहाँ तक जा रहा है आपका, एम स्क्वायर तक जा रहा है। और एम जो है ना वो कहाँ तक है आपको, पचपन से कम ही है। अब वो जो एम है कितने वैल्यूज एग्जिट करेंगे एम के, कि के जो है डिविजिबल किससे रहे आपका, फोर से डिविजिबल रहे। किससे डिविजिबल हो जाए, फोर से डिविजिबल हो जाए। समझ गए सवाल को? चलिए देखते हैं, करते हैं इसको। देखो यहाँ पर क्या लिखा रखा गया है, k is equal to क्या है हमारा, वन का स्क्वायर है और प्लस टू का स्क्वायर है, और ये सो ऑन ये चलता जा रहा है, कहाँ तक चलता जा रहा है आपको, ये चलता जा रहा है आपको एम स्क्वायर तक चलता जा रहा है। ठीक है, यही चीज बोला जा रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो देखो यहाँ पर k, अगर मैं देखूँ k क्या है एक्चुअली में, k है आपको एम स्क्वायर तक के नंबर का, नेचुरल नंबर का सम है। तो अगर मैं यहाँ पर अगर एक फॉर्मूले से जाता हूँ, sum of n natural number, n natural number, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, अगर उसका फॉर्मूला देखोगे तो n into n plus one into क्या हो जाएगा, टू एन प्लस वन बटे में क्या लिख लोगे यहाँ पे, सिक्स। ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, यही होता है एन नेचुरल नंबर जो कि स्क्वायर में sum of n square natural, square natural number, यहाँ पर कौन सा स्क्वायर नेचुरल नंबर है। ठीक है, तो उनका सम क्या होता है, n into n plus one into two n plus one बटे में सिक्स। तो अब एक चीज ध्यान देना यहाँ पे, अगर मैं ऊपर वालों को लेके चलता हूँ तो एन जो है यहाँ पे तीन चीजें आ रही हैं, n into n plus one और क्या आपका टू एन प्लस वन है, यही चीज आ रहा है। तो आप ध्यान से देखोगे ये वाला जो पार्ट है ना, कुछ भी कर लो, एन की कोई भी वैल्यू होगी, एन की आप कोई वैल्यू ले लो, वन लो, टू लो, थ्री लो, फोर लो, फाइव लो, कोई वैल्यू लो, तो ये होल टर्म जो आपको क्या देगा, ऑड नंबर ही देगा। क्या देगा आपको, ऑड नंबर देगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो ये जो दो है ना, ये दोनों क्या हो सकते हैं आपको, ऑड भी हो सकते हैं और इवन भी हो सकते हैं। इसका तो इवन होने का कोई चांस ही नहीं है। इसका क्या है कि आपको ऑड भी हो जाएगा और आपका इवन भी हो सकता है, ये दोनों में से कोई भी एक हो सकते हैं। लेकिन अब बात क्या आती है, अब बात ये आती है कि चार से वो क्या होना चाहिए, डिविजिबल भी होना चाहिए। तो ये चार से डिविजिबल कब होंगे, चार से तभी डिविजिबल होंगे जब आपका ये दोनों जो है, इन दोनों में से कोई एक क्या होना चाहिए, ये वाला जो टर्म है ये दोनों क्या होना चाहिए आपका एट होना चाहिए। कोई एक टर्म क्या होना चाहिए, एट होना चाहिए। मतलब क्या है कि फोर से जो क्या होना चाहिए आपका डिविजिबल होना चाहिए। ठीक है, यही चीज बोला जा रहा है यहाँ पे। तो हम देखो एक चीज बोल सकते हैं कि n की वैल्यू, ठीक है, n और n प्लस वन की बात हो रही है। अगर मैं बोलूं कि n की वैल्यू अगर सबसे पहले अगर मैं n की वैल्यू अगर मैं बोलता हूँ सेवन है, तो ये क्या हो जाएगा सेवन और सेवन प्लस वन कितना हो जाएगा एट, जो कि फोर से डिविजिबल हो जाएगा, मतलब सेवन एग्जिट करता है। फिर उसके बाद सेवन के बाद हम एट ले सकते हैं, ले सकते हैं ना, एट ये हो जाएगा, एन क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, eight plus one that is nine, nine into eight, four से अभी भी डिविजिबल है। तो इसके बाद क्या हो सकता है आपका पंद्रह भी हो सकता है, सोलह भी हो सकता है, सोलह के बाद आपका हो जाएगा चौबीस भी, हाँ तेईस, और फिर चौबीस भी हो जाएगा, फिर 24 के बाद आ जाओ आपका 31 हो जाएगा, फिर आपका कौन सा हो जाएगा 32 हो जाएगा। फिर उसके बाद आ जाओ अगर आगे चलते तो हमारा कितना हो जाएगा 39 हो जाएगा, क्योंकि 40 आपका डिविजिबल है। फिर उसका 40 हो जाएगा, फिर उसका 47 हो जाएगा, फिर उसका कौन सा हो जाएगा आपका 88 हो जाएगा, 48 हो जाएगा। तो इतने सारे अंक आपके हो सकते हैं, मतलब m की इतनी सारी वैल्यूज क्या हो सकती है, एग्जिट कर सकती है। ठीक है, समझ रहे हैं बात को। तो ये सब क्या होंगे आपको डिविजिबल होंगे कितने से, 4 से क्या हो जाएंगे डिविजिबल हो जाएंगे। तो गिन लेते कितना है आपका, कितने वैल्यूज एग्जिट करती है यहाँ पे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 और कितने हो गए 12। तो 12 नंबर जो है ना एन के, जो कि क्या करते हैं यहाँ पे एग्जिट करते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए बढ़ते अपना अगला सवाल देखते हैं अब हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, m is a two digit number which has the property that the product of factorials of its digit is greater than sum of factorial of its digit. How many values of m exist? देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि m एक क्या है आपको, आ, m एक आपका टू डिजिट नंबर है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे बात को, m क्या है हमारा एक टू डिजिट नंबर है, दो डिजिट नंबर है ये। उसमें क्या बोला जा रहा है, उसमें एक प्रॉपर्टी है। क्या प्रॉपर्टी है m में है कि the product of factorial of its digit, इसके जो डिजिट्स के जो फैक्टोरियल होंगे ना वो ग्रेटर होंगे किससे, sum of factorial of its digit, उसके फैक्टोरियल के, उसके जो डिजिट्स के जो फैक्टोरियल होंगे उनके सम से क्या होगा, वो बड़ा होगा। ठीक है, तो टू डिजिट नंबर हम लोग लेना शुरू करते हैं। तो टू डिजिट नंबर हम लोग स्टार्ट करते हैं, आपको ट्वेंटी से ऊपर लेते हैं, क्योंकि ट्वेंटी से आप नीचे जाओगे तो उतना नहीं उसको लिया जाएगा। हम लोग कितने से लेते हैं, ट्वेंटी से लेना शुरू करते हैं, क्योंकि ट्वेंटी, चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले अगर मैं फॉर एग्जांपल में लेता हूँ ट्वेंटी, अगर मैं पहला नंबर लेता हूँ क्या ट्वेंटी, ये टू डिजिट नंबर है। अब क्या बोला जा रहा है, product of factorial of its digit, तो इसमें दो डिजिट है, एक तो आपको दो है और एक कौन सा आपका जीरो है। तो अगर मैं लेता हूँ इसका फैक्टोरियल लेता हूँ तो टू इंटू वन लिखेंगे, और क्या बोला जा रहा है प्रोडक्ट बोला जा रहा है, इंटू क्या हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा, जो कि ये सारा टर्म क्या निकल के आ जाएगा आपका जीरो आ जाएगा। अगर मैं इसको इससे करता हूँ sum of factorial of its digit, जो इसका फैक्टोरियल ऑफ द डिजिट है उसका सम लेते हैं तो कितना हो जाएगा फैक्टोरियल इसका टू प्लस वन प्लस क्या हो जाएगा जीरो, तो टू इंटू वन कितना हो जाएगा टू हो जाएगा प्लस जीरो that is to, जो कि ये चीज़ आपका क्या हो जाएगा ऐसा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, इधर वाला पार्ट बड़ा हो जाएगा। तो इसका मतलब ये जो है हमारा क्या कर रहा है, सेटिस्फाई नहीं कर रहा। ट्वेंटी में भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा, ट्वेंटी वन में भी जाते हो वो भी नहीं सेटिस्फाई करेगा। अब अगर हम ट्वेंटी थ्री लेते हैं, अगर डायरेक्ट मैं ट्वेंटी थ्री ही ले लेता हूँ तो ट्वेंटी थ्री लूंगा तो ट्वेंटी थ्री में चलिए फैक्टोरियल लेते हैं, तो फैक्टोरियल लेंगे तो कितना लेंगे टू इंटू वन इंटू क्या आ जाएगा थ्री इंटू टू इंटू वन। ठीक है, अब इनका सम ले लेते हैं। ठीक है, अब इनका क्या कर लेते हैं हम लोग, सम ले लेते हैं। तो सम अगर लेते हैं हम लोग तो कितना लेंगे टू प्लस वन ठीक है ना, और प्लस में क्या हो जाएगा थ्री प्लस टू प्लस वन। तो यहाँ पर अगर मैं सबको जोड़ता हूँ टू इंटू वन, ये हो जाएगा टू टू फोर थ्री से कितना हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा। सबको जोड़ दिए तीन तीन छः सात आठ और एक नौ। तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा आपका, इससे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये चीज़ जो है ना आपको ट्वेंटी थ्री से होना शुरू होता है और ये कहाँ तक जाता है आपका ट्वेंटी नाइन तक जाएगा। इसी तरह थर्टीज़ में भी होगा, इसी तरह फोर्टीज़ में भी होगा। तो हमारा कहाँ से कहाँ तक में होगा, अगर मैं देखता हूँ ट्वेंटीज़ में अगर देखता हूँ, ट्वेंटीज़ में अगर मैं देखता हूँ तो ये जाता है आपका कहाँ से कहाँ तक, ट्वेंटी थ्री से लेके ट्वेंटी नाइन तक जाएगा, ठीक है। उसी तरह अगर थर्टीज़ में देखोगे आप तो थर्टीज़ में आपका जाएगा थर्टी टू से लेके थर्टी नाइन तक, और चालीस वाले में बयालीस से लेके फोर्टी नाइन तक, उसके बाद आपको फिफ्टी टू से लेके फिफ्टी नाइन तक, और उसके बाद जाएगा आपका सिक्सटी टू से लेके सिक्सटी नाइन तक, उसी तरह से सेवेंटी टू से लेके सेवेंटी नाइन तक, और उसके बाद हो जाएगा आपका एटी टू से लेके एटी नाइन तक, और ये हो जाएगा आपका नाइन्टी टू से लेके नाइन्टी नाइन तक, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से गिन के देखोगे तो ये कितने हो जाएंगे आपको सात हो जाएंगे, बाकी सब में कितने कितने हो जाएंगे आठ आठ हो जाएंगे। यहाँ पे भी आठ है, यहाँ पे भी कितना आठ है, यहाँ पे भी आठ है, और यहाँ पे भी आठ है, और यहाँ पे भी कितना आठ है। तो कितने को एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन एट जा कितना जो फिफ्टी सिक्स, और फिफ्टी सिक्स प्लस सेवन कितना हो सात तीन दस तीन तेरह, कितना हो जाएगा यहाँ पे तिरसठ। तो तिरसठ अंक जो है ना इस चीज़ को जो प्रॉपर्टी है उसको क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। तो कौन से कित, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, a natural number is increased by fifty percent has its number of factors unchanged. However, when the number of, uh, when the value of number is reduced by 75%, the number of factors is reduced by 66.66%. One such number could be. देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक नेचुरल नंबर है, जब उसको हम लोग पचास प्रतिशत से बढ़ा देते हैं, अगर हम लोग उसको पचास प्रतिशत से बढ़ा देते हैं तो उसके नंबर ऑफ फैक्टर्स जो है ना वो क्या होते हैं, अनचेंज्ड रहते हैं। मतलब जितने पहले नंबर ऑफ फैक्टर्स है वही क्या हो जाते हैं, बाद में भी नंबर ऑफ फैक्टर्स हो जाता है। However when the value is reduced by seventy five percent, लेकिन जब अगर हम उसको पचहत्तर प्रतिशत से क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो अब क्या हो जाएगा, उसका नंबर ऑफ फैक्टर्स रिड्यूस्ड हो जाता है कितना, sixty six point six six percent से क्या हो जाएगा, वो रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। यही चीज़ बोला जा रहा है। तो चलिए देखते हैं, ट्राई करके देखते हैं। तो इसमें हमें किससे जाना पड़ेगा, आपको ऑप्शन के थ्रू जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन दे रखा गया है। तो सबसे पहला वाला ऑप्शन ए से ट्राई करना शुरू करते हैं।
सबसे पहला वाला ऑप्शन ले लेते हैं थर्टी टू। तो थर्टी टू जो है हमारे पास, ठीक है, ये natural number is increase by fifty percent. इसको हम लोग क्या करते हैं, पचास प्रतिशत से क्या करेंगे, बढ़ा देंगे। तो सबसे पहले एक चीज़ जान लो, यहाँ पे यहाँ पे नंबर ऑफ फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, तो two to the power five है, ठीक है। तो नंबर ऑफ फैक्टर्स क्या होते हैं, नंबर ऑफ फैक्टर्स हो जाएंगे five plus one that is six. Number of factors कितने हो गए, सिक्स हो गए, ठीक है। अब इसको क्या किया गया, इसको हम लोगों ने कितने से इंक्रीज कर दिया, फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज कर दिया। तो फिफ्टी परसेंट इसका कितना हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट इसका सोलह हो जाएगा, हो जाएगा ना। यहाँ पर हो जाएगा आपका कितना, अड़तालीस। अब अड़तालीस के फैक्टर्स कौन कौन से हो जाएंगे, तो इनका अगर फैक्टर्स देखा जाए तो सोलह तिया अड़तालीस होता है, तो मैं बोल सकता हूँ two to the power four into तीन का पावर वन। तो number of factors, number of factors इसके क्या हो जाएंगे, नंबर ऑफ फैक्टर्स इसके हो जाएंगे four plus one into one plus one, यही होगा ना। तो चार एक पाँच दूना दस, तो अनचेंज हो गया ना, चेंज तो हो ना, फैक्टर्स अनचेंज नहीं है। यहाँ पर क्या हो गया, फैक्टर पहले छः छः था, अब कितना हो गया, दस हो गया, मतलब कि ये चीज़ सेटिस्फाई नहीं किया। चलो चौरासी में देख लेते हैं। अगर हम लोग एटी फोर में आते हैं, एक एक करके ऑप्शन को लेके देख लेते हैं, तीन ही ऑप्शन है यहाँ पे। एटी फोर को लेते हैं तो एटी फोर का अगर हम फैक्टर देखने जाते हैं तो एटी फोर का फैक्टर कितना हो सकता है, ये हो जाएगा four, four into twenty one होगा, प्राइम फैक्टर में तोड़ना है, ये हो जाएगा आपका टू का स्क्वायर और तीन इंटू सेवन, ठीक है। तो नंबर ऑफ फैक्टर्स क्या हो जाएंगे इसके, number of factors, number of factors देख लेते हैं, टू प्लस वन, ठीक है, यहाँ से आ जाएगा वन प्लस वन और वन प्लस वन हो गया ना, दो दो टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो गया, यहाँ पे कितना हो गया, बारह हो गया। अब इसको फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज कर दीजिए, फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज कर देंगे तो फिफ्टी परसेंट इसका कितना हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट इसका हो जाएगा फोर्टी टू, फोर्टी टू इसमें जोड़ देते हैं, ये आ जाएगा आपका सिक्स और ये हो जाएगा आठ चार बारह हो जाएगा ना, एक सौ छब्बीस हो गया। फिर से इसका देख लेते हैं तो ये हो जाएगा छः दूनी बारह, हाँ सिक्स इंटू ट्वेंटी वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखा जाए two to the power one, तीन का क्या हो जाएगा, सात तीन इक्कीस है ना, इधर से टू निकल तीन का स्क्वायर हो जाएगा सात हो जाएगा। तो नंबर ऑफ फैक्टर्स इसके क्या हो जाएंगे, one plus one, two plus one और वन प्लस वन, कितना आ गया बारह। तो ये अनचेंज है, ये तो पहला वाला हमारा कैटेगरी, पहला वाला जो है हमारा केस जो है क्या आपको सेटिस्फाई करेगा। अब दूसरा वाला देख लेते हैं। अब क्या बोला, सेवेंटी फाइव परसेंट से रिड्यूस करते हैं, तो एटी फोर को सेवेंटी फाइव परसेंट से रिड्यूस करेंगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट से जब इसको रिड्यूस करेंगे तो मतलब कितना है इसको थ्री बाई फोर इसमें से क्या करेंगे, घटा देंगे, तो फोर टू ज़ा एट और फोर वन ज़ा फोर, तो इक्कीस, इक्कीस में से कितना करेंगे, सिक्सटी थ्री माइनस कर देंगे। तो सिक्सटी थ्री जब हम इसमें से माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, रुक जाइए, यहाँ पर क्या हो रहा है, number of factors, sorry reduced by 75% ना, 75% when the value of number is reduced by 75%, तो 75% इसका कितना हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, फोर वन ज़ा फोर, तो इक्कीस, ठीक है। इसको रिड्यूस कर देते हैं यहाँ पे, तो रिड्यूस कर देंगे कितना हो जाएगा, ये, ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन आ गया। अब 21 के नंबर ऑफ फैक्टर्स देख लेते हैं, तो सात या इक्कीस होता है ना, तीन और सात, तो कितना हो जाएगा इसका number of factors, number of factors आ जाएंगे वन प्लस वन और one plus one, that is कितना हो गया, चार हो गया, ठीक है। तो देखिए तो factors is reduced by sixty six point six six percent, sixty six point six six percent मतलब कितना होता है, टू बाई थ्री, बारह था ना, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, एट माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार हो गया, सेम है। तो इसका मतलब क्या आपका 84 वाला जो है बी ऑप्शन क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है जो भी कंडीशन ऊपर दे रखा गया, तो इसका मतलब बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो बढ़ते हैं अपना अगला सवाल देखते हैं अब हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, the series of the numbers 1, one by two, one by three and one by four and so on, और ये चलता जा रहा है 1 अपॉन में 1972 is taken. Now two numbers are taken from this series, the first two say xy, then the operation x plus x plus x into y is performed to get a consolidated number. The process is repeated. What is the value of the set after all the numbers are consolidated into one another number? ठीक है, देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि मेरे पास एक सीरीज है जिसमें क्या है, 1 है, फिर उसके बाद वन बाई टू है, फिर वन बाई थ्री है, वन बाई फोर है, फिर इसके बाद क्या हो सकता है वन बाई फाइव है, फिर वन बाई सिक्स है, और ये चलता जा रहा है कहाँ तक, वन बटे में उन्नीस बहत्तर, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि हम इसमें से दो नंबर को उठाते हैं इस सीरीज में से पहले दो को, और उसको मान लेते हैं हम लोग क्या है एक्स वाई है, क्या मान लेते हैं एक्स वाई, और उस और क्या ऑपरेशन करते हैं x plus y plus x into y is perform to get a console, जिससे हमको एक क्या मिलेगा, कंसोलिडेटेड नंबर मिलेगा। द प्रोसेस रिपीटेड, इसको क्या करते हैं हम लोग, इसी प्रोसेस को रिपीट करते रहते हैं, ठीक है। What will be the value set, set of all the consolidated number into one, मतलब सारा जो सेट दे रखा है यहाँ से लेके एक से लेके वन बटे में वन नाइनटीन सेवेंटी टू तक, अगर हम इसको एक जगह कंसोलिडेटेड कर देते तो हमारे पास क्या एक नंबर निकल के आएगा, ये चीज़ हमको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो चलो पहले अगर हम लोग x मानते हैं, हमारे पास x जो है 1 है और y जो है वो क्या हमारा वन बाई टू है, ठीक है। अब हमको क्या बोला जा रहा है कि x plus y plus x into y, अगर हम ये वाला चीज़ इसमें परफॉर्म करते हैं x plus y plus x into y, तो इसको क्या लेंगे हम लोग, one plus one by two plus one into one by two, इन सबको जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा।
ठीक है, क्या निकल के आ जाएगा, दो निकल के आ जाएगा। मतलब कौन सा नंबर निकल के आ रहा है, ये नीचे वाला नंबर निकल के आ रहा है। ठीक है, अब चलिए, अब तीन डिजिट को अगर हम लेते हैं, मतलब तीन डिजिट कौन कौन सा लेते हैं हम लोग, वन, वन बाई टू, मतलब कौन कौन सा अंक ले रहे हैं हम, तो एक तो वन ले रहे हैं, एक वन बाई टू ले रहे हैं और एक कौन सा ले रहे हैं, वन बाई थ्री ले रहे हैं। ठीक है, चलिए अब इसको करके देखते हैं हम लोग। तो वन लिया, प्लस वन बाई टू लिया, प्लस वन बाई थ्री लिया, फिर प्लस लिया one into one by two, यही वाला ऑपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, अब तीन डिजिट में कर रहे हैं, plus one by two into one by three और plus one by one into one by three लिया। तो ये इसको हम लोग इसी तरह लिखते हैं, अभी वन लिख लेंगे, वन बाई टू और ये है, इसको लिखते हैं one by two one by three. ठीक है, ये आ जाएगा आपका वन बाई टू और ये कितना हो जाएगा वन बटे में सिक्स हो जाएगा। ठीक है, और ये कितना हो जाएगा वन बाई थ्री। तो ये देखो one by two one by two, ये और ये वाला पार्ट ये कितना हो जाएगा वन हो जाएगा ना, तो वन प्लस वन लिख लिया इसको, और ये वन बाई थ्री और ये वन बाई थ्री है, तो ये कितना हो जाएगा आपका टू बाई थ्री हो जाएगा, प्लस वन बाई सिक्स हो गया ना, आ गया हमारा, तो ये टू हो जाएगा। ठीक है, तो इन सबको अगर मैं जोड़ता हूँ तो क्या ले लेंगे हम लोग यहाँ पे सिक्स ले लेंगे एलसीएम, और ये पहले से टू है, इसके नीचे कुछ भी नहीं है, तो कितना हो जाएगा ये बारह हो जाएगा, बारह हो गया, और ये थ्री टू ज़ा सिक्स, ये चार हो जाएगा और ये प्लस वन हो जाएगा, बारह चार सोलह और एक कितना हो जाएगा ये सत्रह, सत्रह बटे में छः, तो ये अप्रॉक्सीमेटली हम बोल सकते हैं तीन के बराबर है। अप्रॉक्सीमेटली कितना बोल दिया हम लोग इसको, तीन के बराबर, तो ये तीन वाला दे रहा था ऑब्वियसली, तो हम लोग ये चीज़ बोल सकते हैं अगर इन सबके साथ मैं यही ऑपरेशन करूँ तो हमारे ये लास्ट वाला डिजिट आएगा जैसे सब में आ रहा है, तो उन्नीस सौ बहत्तर आना चाहिए सबका, अगर मैं इसी तरह कंसोल कंसोलिडेटेड करता हूँ तो। ठीक है, तो इस तरह से हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, हमारा सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अब अगला सवाल किया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है और ये तीनों जो सवाल है ना एक साथ है, इसलिए एक ही जगह इन तीनों को हम लोगों ने मैंने ले लिया है। ठीक है, आइए देखते सवाल क्या है। K is a three digit number such that the ratio of the number to the sum of its digit is least. What is the difference between the hundreds and the tens digit of the K? ठीक है, देखो K एक तीन डिजिट का नंबर है और सच that क्या है कि ratio of the number to the sum of its digit, मतलब ऊपर में वो नंबर रहेगा, नीचे उसका क्या रहेगा सम रहेगा, उस, उनके डिजिट का क्या रहेगा सम रहेगा, जिसका क्या रेशियो आता है आपको बहुत लिस्ट आता है, सबसे कम आता है, के वही नंबर है। तो बोल क्या रहा है कि what is the difference between the hundreds and the tens digit of the K, मतलब उसके हंड्रेड और टेंस डिजिट के नंबर का क्या होगा डिफरेंस। ठीक है, तो चलो अगर मैं सपोज करता हूँ के एक नंबर ले लेता हूँ, के मैंने बोला कि आपका वन ट्वेंटी थ्री है, ऐसे ही ले लिया, रैंडम ले ले लिया। अब जो इसमें बोल रहा है करना क्या है कि वन ट्वेंटी थ्री तो आप लोगे ही लोगे, और नीचे क्या लेना है इसका सम ले, तीन दो पाँच एक छः। अब इसको अगर डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, लगभग ट्वेंटी पॉइंट सिक्स आएगा।
आएगा ना, छः दूनी बारह और जीरो हो जाएगा, ट्वेंटी पॉइंट सिक्स आएगा, ठीक है। इसी तरह से चलो मैं एक सौ चालीस ले लेता हूँ, एक सौ चालीस ले लिया और नीचे में सबको जोड़ दिया तो कितना हो जाएगा, पाँच, तो क्या हो जाएगा, पाँच दूना दस, पाँच अट्ठे चालीस आ जाएगा। तो लिस्ट नहीं आ रहा, आप देख रहे हो कभी ट्वेंटी आ रहा है कभी अट्ठाईस आ रहा है। इसी तरह आप सब अगर चेक करते जाओगे तो अगर मैं लास्ट वाले लेता हूँ अंक एक सौ निन्यानवे, ठीक है, अब बटे में क्या ले लिया, इसका सम ले नौ नौ अठारह और एक क्या हो जाएगा उन्नीस, तो क्या देख रहे हो आप, टेन पॉइंट कुछ आएगा, सबसे लिस्ट इसी में आएगा, ठीक है। क्यों आता है, क्योंकि अंतिम टर्म में ऊपर ज़्यादा है और नीचे भी क्या आ रहा है आपका ज़्यादा आ रहा है। इसके बाद आपका क्या बढ़ जाएगा, आपका डिजिट क्या हो जाएगा, अगर आप इसके बाद अगर मान लो सौ लेते हो तो सौ जो होता है ना आपका, सौ में अगर जोड़ोगे तो वन सबसे ज़्यादा आएगा सौ में, ठीक है। और यही अगर मैं लास्ट वाला टर्म लूंगा तो वहाँ पे क्या आएगा, सबसे आपका लिस्ट आएगा। समझ रहे हो बात को। तो एक सौ निन्यानवे क्या होगा हमारा, के का जो वैल्यू होगा वो के का वैल्यू होगा हमारा वन नाइन्टी वन। अब जो बोल रहा है, आप क्या बोल रहा है, what is the difference of difference between the hundreds and the tens digit. तो ये देखो, ये होता है आपका वंस, ये क्या हो जाएगा आपका टेंस, और ये क्या हो जाएगा आपका हंड्रेड, यही होता है। तो हमसे क्या पूछा है, टेंस एंड हंड्रेड का difference, what is the difference between hundred and tens, ठीक है। तो टेंस हमारा नाइन है, हंड्रेड क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, कितना हो जाएगा यहाँ से आठ आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, in question 67 what can be said about the difference between tens and the unit digit. Tens और यूनिट डिजिट, तो टेंस ये है हमारा नाइन है और यूनिट डिजिट कौन सा आपका वन है, तो nine minus nine that is zero. तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, ये ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है, from the above questions for how many values of k will the ratio be the highest. तो पूछा जा रहा है कि एबव क्वेश्चन में के के कितने वैल्यूज होंगे जिसमें क्या आएगा आपका सबसे ज़्यादा रेशियो हाईएस्ट आएगा। तो हाईएस्ट हमारा रेशियो कहाँ पे आ रहा है, आप देख पा रहे हो हंड्रेड बटे में वन जब मैं कर रहा हूँ तो हमारा सबसे क्या आ रहा है, हाईएस्ट आ रहा है। मतलब कहाँ कहाँ हाईएस्ट आ सकता है, एक तो सौ में आएगा, दूसरा दो सौ में आएगा, तीसरा तीन सौ में आएगा, फिर चार सौ में आएगा, फिर पाँच सौ में आएगा, फिर छः सौ में, फिर सात सौ में, फिर आ जाएगा आपका आठ सौ, फिर नौ सौ, फिर तो इसके बाद आपका तीन डिजिट का नंबर होगा ही नहीं, फिर हज़ार हो जाएगा, चार डिजिट नंबर हो जाएगा। तो कितना आ रहा है आपको, नौ में आ रहा है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स I hope आपको तीनों क्वेश्चंस के सॉल्यूशन समझ में आ गए होंगे, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों ये इस वीडियो का अंतिम सवाल है। चलिए इस सवाल का भी देख लिया जाए हल क्या होगा। बहुत ही अच्छा सवाल है ये भी।
देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, a triangular number is defined as a number which has the property of being expressed as a sum of consecutive natural numbers starting with 1। How many triangular number less than 1000 have the property that they are the difference of the squares of two consecutive natural numbers। ठीक है, इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, ठीक है ना। इस क्वेश्चन में बोल क्या रहा है, एक ट्रायंगुलर नंबर है। Uh, a triangular number is defined as a number which has the property of being expressed as a sum of the consecutive natural numbers starting with 1। मतलब क्या बोला जा रहा है कि एक ट्रायंगुलर नंबर होते हैं, ठीक है, एक ट्रायंगुलर नंबर होते हैं जिसमें प्रॉपर्टी होती है। क्या प्रॉपर्टी होती है कि कंसेक्यूटिव जो नेचुरल नंबर्स होते हैं ना, उनका सम जो होता है वो ट्रायंगुलर नंबर के क्या होता है, सम के बराबर होता है। जो स्क्वायर होगा आपका उसके सम के बराबर होता है, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि हाउ मेनी ट्रायंगुलर नंबर हैं जो कि लेस देन 1000 है, जो कि 1000 से आपके कम होंगे, जिसमें प्रॉपर्टी होनी चाहिए, have the property that they are the difference of square और टू कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स, मतलब दो कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स के सम डिफरेंस के, मतलब दो कंजी-, इस, दो कंसेक्यूटिव के स्क्वायर के नेचुरल नंबर के स्क्वायर के डिफरेंस के क्या होंगे, बराबर होंगे, जो कि 1000 से क्या होने चाहिए, छोटे होने चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो ये चीज़ समझ लो कि ट्रायंगुलर नंबर होता क्या है। तो देखो ट्रायंगुलर नंबर कौन-कौन से होते हैं, एक तो आपका, मैं डॉट से ही समझाऊंगा इसको, ये ट्रायंगुलर नंबर है, ये क्या आपको ट्रायंगुलर नंबर है। फिर इसके बाद कौन सा हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ट्रायंगुलर नंबर, ये क्या हो जाएगा आपका ट्रायंगुलर नंबर है। फिर इसके बाद और आगे बढ़ते हैं, 1 2 और यहाँ पे 3 बूंदा दे दो, ये भी क्या हो गया आपका ट्रायंगुलर नंबर है। उसके बाद अगर मैं फिर आगे बढ़ता हूँ, 2 और यहाँ पर कितना 3, अब यहाँ पे दे दो कितना क्या हो जाएगा 4, इस ये क्या हो गया आपका एक ट्रायंगुलर नंबर है 1, फिर आपका कौन ट्रायंगुलर नंबर 3, फिर उसके बाद कौन है ये आपका 5 है, फिर उसके बाद कितना आपका यहाँ पे आ, 1 2 3, सॉरी ये 6 होगा, 5 नहीं होगा, 6 हो गया, ठीक है, 6 4 10, और इसी तरह फिर आपका बढ़ता जाएगा, ऐसे ही बढ़ता जाएगा आपका ट्रायंगुलर नंबर, ठीक है। तो इसमें प्रॉपर्टी क्या बोला जा रहा था, अब देखो इसमें प्रॉपर्टी है, अगर मैं 1 का स्क्वायर लेता हूँ तो 1 का स्क्वायर लेता हूँ तो ये 1 के बराबर है। अगर मैं यहाँ पे 2 का स्क्वायर लूँगा तो कितना हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा, तो 4 देखो इसके और इसके सम के बराबर 1 प्लस 3 दैट इज 4। यही चीज़ बोल रहा था ऊपर में कि कंसेक्यूटिव नंबर के स्क्वायर के क्या होता है, वो सम के बराबर होता है। फिर उसके बाद अगर मैं 3 का स्क्वायर लेता हूँ, 3 का स्क्वायर लूँगा कितना आ जाएगा आपका 9 आएगा ना, तो आप देखना 3 और 6 दोनों के सम के बराबर है, 6 3 9 हो गया, ठीक है। अब इसके बाद मैं 4 का स्क्वायर लेता हूँ, 4 का अगर मैं स्क्वायर लूँगा तो 4 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 16, तो ये देखो ये 6 और ये 10 दोनों के क्या आपको सम के बराबर है 16। ऐसे ही करते करते जाओगे तो ऐसे ही करते करते सारा चीज़ आएगा। तो हमारे पास कौन से कौन से हो जाएंगे, हमारे पास कौन कौन से हो जाएंगे आपके ये क्या बोलते हैं ट्रायंगुलर नंबर्स। ट्रायंगुलर नंबर्स आपके हो जाएंगे 1, फिर उसके बाद हो जाएगा तीन, तीन के बाद हो जाता है आपको छः, फिर दस, फिर क्या हो जाएगा आपका पंद्रह, ऐसे ही करके ये चलता जाता है, ठीक है। ऐसे ही करते करते ये चलता जाएगा, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि starting from one, how many consecutive, how many triangular numbers less than one thousand have the property that they are the difference of the square of two consecutive numbers. मतलब दो कंसेक्यूटिव के, अ, डिफरेंस के square of the two consecutive के डिफरेंस के क्या होना चाहिए आपको, बराबर होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, ठीक है। ये प्रॉपर्टी होनी चाहिए। तो अगर मैं देखूं यहाँ पर कितने पंद्रह से चलता जा रहा है, लेकिन हमको जहाँ कहाँ तक जाना है, हज़ार से कम तक जाना है, ठीक है। अगर मैं बोलता हूँ कि कितने हज़ार तक में कितने नंबर होंगे, ट्रायंगुलर नंबर कितने सारे होंगे, तो यहाँ पे निकल सकता है आपका, तो उसका फॉर्मूला होता है number of triangular number is equal to होता है आपका n into N plus one बटे में टू, ठीक है। तो इसमें हम लोगों को नहीं पता है कितने तक जाएगा, तो एक मैं हिट एंड ट्रायल से लेता हूँ कि हिट एंड ट्रायल से मैं बोलता हूँ कि n की वैल्यू कितनी है, चौवालीस है, तो चौवालीस तक जाते हैं, चौवालीस इंटू क्या लिख लेते हैं, चौवालीस प्लस वन पैंतालीस बटे में टू, अगर टू से इसको डिवाइड करें तो कितना आ जाएगा ये बाईस। अब बाईस इंटू पैंतालीस कितना हो जाएगा, बाईस इंटू पैंतालीस अगर आप करोगे तो ये आ जाएगा आपका, जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा नौ सौ नब्बे, मतलब नौ सौ नब्बे तक आपके क्या है ट्रायंगुलर नंबर है। अब इससे ऊपर जाओगे तो इससे ऊपर आपका क्या हो जाएगा, हज़ार से बड़ा हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि हज़ार तक में कितने ट्रायंगुलर नंबर्स हैं, चौवालीस ट्रायंगुलर नंबर्स हैं। हज़ार तक में कितने ट्रायंगुलर नंबर्स हैं हमारे, चौवालीस ट्रायंगुलर नंबर्स हैं। मैंने हिट एंड ट्रायल से ही देखा था, चौवालीस में देखा कि चौवालीस में मेरे क्या है, ये चौवालीस क्या है हमारे ट्रायंगुलर नंबर्स हैं, ठीक है। अब देखो, अब ये जो बात आती है, जो यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि हज़ार तक में हमें देखना है, और क्या बोला जा रहा है, have the property that they are the difference of square of two consecutive natural numbers. तो एक चीज़ ध्यान देना, जितने भी ऑड नंबर्स होते हैं ना, जितने भी ऑड नंबर्स होते हैं वो सारे क्या होते हैं आपके, आ, वो जो होते हैं, जितने भी आपके कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं आपके difference of square two consecutive number के डिफरेंस के क्या होते हैं वो बराबर होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ, अगर मैं बोलता हूँ पंद्रह यहाँ पर क्या आपको ऑड नंबर है, पंद्रह क्या हमारा यहाँ पे ऑड नंबर है, ठीक है। तो अगर मैं पंद्रह लेके चलता हूँ, अगर मैं बोलता हूँ कि ये जो है दो कंसेक्यूटिव नंबर, नंबर के स्क्वायर के डिफरेंस के क्या है बराबर है, तो दो कंसेक्यूटिव नंबर में अगर मैं लेता हूँ यहाँ पे कि एक तो ए है और दूसरा कौन सा आपका ए प्लस वन है। तो अब क्या बोल रहा हूँ मैं कि ए प्लस वन का square minus A square is equal to कितना हो जाएगा आपका पंद्रह, मैंने पंद्रह मान लिया। तो अगर मैं इसको लेता हूँ A plus B minus into A minus B की तरह लिखता हूँ तो इसको कितना लिख सकता हूँ आपको, पहले लिखा तो ये लिखूंगा two A plus one into one is equal to पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा two A plus one is equal to पंद्रह, तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए की वैल्यू आ जाएगी सात। मतलब क्या है कि एक तो आपका सेवन है और दूसरा कौन सा आपका सेवन प्लस वन कितना हो जाएगा आपका एट। मतलब अगर आप इसका स्क्वायर का डिफरेंस निकालोगे, टू कंसेक्यूटिव नंबर का अगर आप स्क्वायर का डिफरेंस निकालोगे तो कितना आ जाएगा आपका पंद्रह आएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप इवन को अगर ट्राई करते हो, सपोज करो टेन को अगर मैं ट्राई कर रहा हूँ, टेन क्या है आपका इवन है, तो चलो इसको ट्राई कर लेते हैं। तो इसको भी मैं लिखता हूँ ए प्लस वन का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर इज इक्वल टू टेन ले लिया मैंने, तो इसको लिख सकते हैं टू ए प्लस वन और into one is equal to क्या हो जाएगा आपका टेन हो जाएगा। तो यहाँ से अगर मैं निकालता हूँ तो ए इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका यहाँ से नाइन बटे में टू, जो कि पॉसिबल नहीं है, कंसेक्यूटिव नंबर का कंसेक्यूटिव नंबर ये नहीं है। लेकिन आपका कोई भी ऑड नंबर जो होता है ना वो क्या होता है आपका कंसेक्यूटिव ही, कंसेक्यूटिव नंबर के स्क्वायर के डिफरेंस के क्या होता है वो बराबर होता है। तो इसका मतलब क्या है कि चौवालीस में से आप देखोगे ऑल्टरनेट में क्या होता है आपका एक ऑड नंबर रहता है इवन को। तो इसका मतलब क्या है कि चौवालीस में से बाईस क्या हो जाएंगे मेरे, बाईस क्या हो जाएंगे आपको ऑड नंबर्स हो जाएंगे। और यहाँ पर हमको वही बताना है, ठीक है, कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स का, इसका मतलब क्या हमको ऑड ही टर्म बताने हैं। तो बाईस तो मेरे हो गए, लेकिन यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि वन को हम लोग कंसीडर नहीं कर सकते, क्योंकि वन जो है हमारा कोई भी कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर के डिफरेंस के स्क्वायर, कोई भी consecutive square of two consecutive natural numbers के डिफरेंस के बराबर नहीं होता है। तो इसलिए वन को हम लोग नहीं करेंगे कंसीडर, वन को यहाँ से क्या करेंगे हटा देंगे, तो कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो ट्वेंटी वन क्या हो जाएगा यहाँ से सही जवाब हो जाएगा इसका, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है, ये इस वीडियो का अंतिम सवाल था और मैं आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के सारे ही क्वेश्चंस के सॉल्यूशन समझ में आ गए होंगे। तो दोस्तों आप अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा, प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये वीडियो कैसी बनी है और आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। और अगर आपको पसंद आता, आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है, और लाइक करना मत भूलना। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching my video and best of luck for your future.